कि चलिए फ्रेंस आज हम पढने वाले मानव शरी से सम्बंदित कुछ महत्व पुन । प्रशन हैं और क्या बार में पुछे भी गए और आगे भी आने वाले प्रक्षाव में पूछी जाने की संभावना है तो हम इन प्रशनों को बहुती ध्यान से और बहुती अच्छे से पढ़ने वाले हैं और पिच्चरों के तुरू याद करने वाले तो इन सभी कोशनों को याद करने के लिए आपको पूरी वीडियो देखनी पड़ेगी तो च तिली भी थो देख लीजिए आप यह हमारा प्लिहा ठीक है यानिकी इस्प्लीन जहां पे हमारा हमारा बलड बैंक होता है यहां पर यहां प्रेमीन में स्योंते होकी इंदित के नहीं होता है चोटी या अप्रिया इन्में से कोई नहीं दो हमारा से अंशर हो जाएगा when you left Lenyo देकि चलिए हमारा लिवर कहा है हमारा लिवर देखा यह द शनीधा में देखार पर हमारा पित उद्वीन के घठाऊ हरीसी जो खोटी जी गोला सा दिख रहा है दग दिया मैंने ठीक है यहां पे एक मात्र पितरस होता है खाना पचाने में साहिक होता है ठीक है चोट लगने पर किस प्रोटीन के द्वारा रखत जम जाता है यह ऑफाइबरे नोजेन हेपरिन सीरम उप्युक्त सभी तो हमारा सेंसर क्या हो जाएगा फाइब्रे नोजेन तो कैसे जमता है रख आप देख लीजी इस तरीके से ठीक है या फिर चोट लगते खुली तो मनुस्य कितने परत से मिलकर बनती है कितने परत से मिलकर बनती है गन मेटल किसका मिसरधातू होता है गन मेटल किसका मिसरधातू होता है कोपर जिंक टीन या फिर इन में से कोई नहीं तो हमारा सेंसर क्या हो जाएगा हमारा ये तीनों हो जाएगा ना कोपर जिंक टीन तीनों से मिलकर बनती है तो यह हो जाएगा सभी ठीक है उप्यूक्त मानव सरीर में संक्रमन को रोकने में मदद करने वाला विटामिन कौन सा होता है तो कौन सा होता है इनमें से कोई नहीं है विटामिन सी होता है ठीक है मानव सरीर में संक्रमन रोकने में मदद करने वाला क्यों होता है विटामिन सी होता है ठीक है चलिए मनुस्य के दांत कितने परकार के होते हैं चार परकार के, तीन परकार के, छें परकार के, या फिर आठ परकार के तो कितने परकार के होते हैं चार परकार के, मनुस्य के दांत, चार परकार के होते हैं कौन-कौन से आप देख लेते हैं I, C, P, M तो कॉन-कॉन से होते हैं या आप देख सकते हो ठीक है चलिए पानी के अंदर दुनी सुनने में यंत्र को क्या कह जाता है पानी के अंदर दुनी हो जाएगा हाइडरोफुन देख लेता है कीछा डिकता है इस तरह को ले खता है थिक है तो परकासी तंतू में परवेश किस तांत Πार कारिये करता है तो किस तांत्पर करता है परकास का प्रावर्तन पून आंत्रिक प्रावर्तन या फिर न्यूंतम गती या फिर उप्युक्त सभी तो कौन सा करता है पूरुन आंत्रिक प्रावर्तन तो कौन सा पूरुन आंत्रिक प्रावर्तन तो देख लेते हैं किस तरीके से देखें पोधो का कौन सा हिस्सा पानी और खनीज का परिवाहन करता ह तो कौन सा हिसा करता है फूल तना जड या फिर जाइलम तो कौन सा करता है जाइलम ठीक है चलो जाइलम देख लेते हैं क्या होता है देखिए ठीक है यह जाइलम है यह फूल पत्ती है पानी है चलिए किस वैग्यानिक ने करम विकास का सिंदान दिया था तो किस ने दिया था चार्ल्स डर्विन ने किसमें चार्ल्स डर्विन ने तो हम इसकी फोटो देख लेते हैं कैस दिखते हैं चार्ल्स डर्विन तो यह इस तरह के दिखते हैं ठीक है चलिए कि मनुष्ये के सरीर में पर्चूर मात्रा में पाया जाता है Nitrogen oxygen calcium uplifting मेंसी तो हमारा स्षान्स हो जाएगा क्या पाया जाता है मनुष्य के सरीर में था क्या पाया जाता है oxygen ठीक है छलिए देखे लिए ओक्षिजन कितने परसंट पाजेती पैसेट परसंटी कार्बन 18 ہाइड्रोजिन 10 अर्ग पाते हैं और अधर अधर हैं करना मानुफ सरीर की सबसे बड़ी कोषिका का किया नाम है मानुफ सरीआ कैए कि लीवर क्रिटनी हिर्दे तंत्री का कौशी का क्या नाम है ट्यक्ति वुर्फ हैसे के मंस्य को म सबसे पहले DNA की खोज किस कि ना सबसे पहले DNA को किस ने अलग किया था कि सब से पहले डीनने को किस ने अलगप ऐसा है यह यह जुद अलगए यह एक होज कि ठीस कितीए जेम्स वाटसन ने और जी प्रिंस करिक ने जेम्स वोटसन ने प्रिंस क्रिक ने सिप में नहीं तो हमारा सियांसर हो जाएगा ये दोनों है James Watson और जी प्रिंस Crick चलिए James Watson प्रिंस Crick मानो सरीर में एनीमिया बिमारी किस धातू की कमी के कारण होती है जस्ता लोहा कोबर्ट या फिर चांदी तो हमारा से आंसर हो जाएगा लोहा है ना आइरन की कमी से मानो के सरीर में जो है एनीमिया की विमारी होती हैं पीले पड़ जाते हैं हाथ प्याइप ठीक है यह normal है जिसमें आइरेनी कमी नहीं है और इसमें कमी है उसके हाथ प्याइप पीले आंखे-पीली हो जाती है सोडियम और पोटेसियम को किस में डुबोकर रखा जाता है डीजल पेट्रोल दूद कैरोसीन किसमें डीवूकर रखा जाता है कं चलिए लगत रहे की अभी तो हमारा प्रेटोक्स अभी क्रिया है तो यह दोनों ठीक है चाहें यह दोनों छलिए बोजन का पांचन कहां से शुरू होता है बोजन का पांचन कहां सुरू होता है मूह अमास से अगनाश्य या फिर यकरत तो हमारा सेंसर हो जाएगा दोन बोजन का पांचनद किस दांध पर कारिये करता है विद्त चुंबक क्या प्रेरं या फिर अन्योन से दोनों दोनों से ठीक है यदि प्रित्वी पर किसी इंसान का वजन 38 kg है तो बुद्ध ग्रह है पर उसे उस इंसान का वजन कितना होगा 14.3 kg, 38 kg, 380 kg या फिर 3.8 kg तो हमारा सेंसर हो जाएगा हमारा सेंसर क्या हो जाएगा 14.3 kg ठीक, 14.3 kg चलिए तो थैंक ये सो मच आज के हमारी वीडियो जाएपर नहीं पर खत्म होती है ठीक है अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो सब्सक्राइब करें लाइक करें और कमेंट करें और मुझे बताए कि मैं किस टॉपिक पर वीडियो बनाओं